हेलो गाइस, आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे नई वीडियो में। आज इस वीडियो में बात करेंगे ECS T10 Australia की जो T10 series चल रही है, इसके तीसरे मैच और आज के दिन के भी तीसरे मैच के बारे में, ठीक है। यह मैच खेला जाएगा सनासी वर्सेस वियाना सीसी के बीच मैच खेला जाएगा। मैच की टाइमिंग है साढ़े चार बजे स्टार्ट होगा इंडियन टाइमिंग के अनुसार, ठीक है। वीडियो पूरा देखना बिना स्किप करे ताकि आपको दोनों टीमों के बारे में डिटेल में जानकारी हो जाए। एक टीम वियाना सीसी का एक मैच हो चुका है तो उसका हमने बैटिंग ऑर्डर, प्लेइंग इलेवन सब चीज़ लिख दी है, क्या परफॉर्मेंस करी है, कितने कौन से प्लेयर ने कितनी बॉलिंग कराई, कितनी बैटिंग करी, किस पोजीशन में बैटिंग करी, सभी को हमने सेट कर दिया। तो आप वीडियो को पूरा देखना बिना स्किप करे। साथ ही दूसरी टीम है उसके बारे में भी डिटेल में बात करेंगे, सभी प्लेयरों के स्टेट्स बताऊंगा, इसीलिए वीडियो को आप पूरा देखना। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि आपको इस टूर्नामेंट से रिलेटेड सारे वीडियो मिल जाएंगे, ठीक है। पहले बात करते हैं मैच की। तो मैच खेला जाएगा Sanasie versus Vienna CC. Timing की बात करें तो साढ़े चार बजे स्टार्ट होगा इंडियन टाइमिंग के अनुसार। डेट 26 अगस्त 2024 आज ही की है। वेदर की बात करें तो वेदर क्लियर है, बारिश के कोई भी चांस नहीं है। वेन्यू देखें तो Seabourne cricket ground lower Australia में मैच है, तो आज का इसी वेन्यू पर है। पिच रिपोर्ट की बात करें तो एक आर्टिफिशियल पिच है जिसके बिहेवियर में कुछ भी चेंज नहीं होता है, सेम रहती है बैटर और बॉलर के लिए। एवरेज स्कोर की बात करें तो एवरेज स्कोर 120 से लेकर 130 का बन सकता है। और वेन्यू रिकॉर्ड की बात करें तो इस वेन्यू पर एक मैच हो चुका है, ठीक है। और वह मैच बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम जीती थी वियाना सीसी, बहुत मजबूत टीम है, अच्छे खासे प्लेयर है। तो पहली टीम है वियाना सीसी, उसी के बारे में डिटेल में बात करते हैं, जिनका एक मैच इस टूर्नामेंट में हो चुका है और वह मैच जीत कर आई है। तो उसी के हिसाब से हमने बैटिंग ऑर्डर प्लेइंग इलेवन सेट कर रखा है। तो पहला प्लेयर है खातिब ओमारी, जो ओपनिंग करने आया था। पहले मैच में इसने 20 रन की अच्छी पारी खेली, साथ ही दो ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए विकेटलेस गया। लेकिन इस मैच में सीवीसी का बहुत बेहतरीन चॉइस है, क्योंकि ओपनिंग में बैटिंग साथ ही स्टार्टिंग ओवर्स में दो ओवर की गेंदबाजी बिल्कुल पिक करना है। और ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो 17 मैच में 23 रन है, 9 ओवर की गेंदबाजी, 4 विकेट। पहले मैच में अच्छी बैटिंग बॉलिंग करी है, इस वजह से आपके लिए इंपॉर्टेंट है और कैप्टन वाइस कैप्टनसी का अच्छा चॉइस है। उसके बाद है मार्क सिम्सोन पार्कर, जिसने पहले मैच में अट्ठावन रन की पारी खेली। यह भी बहुत बेहतरीन बैट्समैन है, क्योंकि रिकॉर्ड भी देखोगे इसका तो बासठ मैच में 26 के एवरेज से बारह रन है। बॉलिंग भी करवा सकता है, लेकिन अभी शायद तक विकेट कीपिंग कर रहा है या बॉलिंग नहीं करवाई, लेकिन किसी ना किसी मैच में आपको बॉलिंग दे सकता है। बासठ ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए उनपचास विकेट भी लिए इसने। नंबर तीन पर बैटिंग कर रहा है अब्दुल्ला एकरबजन, जिसने पहले मैच में सैंतीस रन की ताबड़तोड़ पारी खेली, साथ ही डेथ ओवर्स में दो ओवर की गेंदबाजी कराई जिसमें एक विकेट लिया, ठीक है। तो आपके लिए एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है और इस मैच में कैप्टनसी का बहुत बेहतरीन चॉइस है, क्योंकि नंबर तीन पर बैटिंग कर रहा है, साथ ही डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करवा रहा है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। आठवां, सातवां और नौवां ओवर डालना आया था पहले मैच में, इस वजह से आपके लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट प्लेयर होगा, ठीक है। रिकॉर्ड की बात करें ओवरऑल तो बासठ मैच में आठ सौ पाँच रन है, इक्कीस की एवरेज से, और 105 ओवर की गेंदबाजी, सड़सठ विकेट लिए। बैटिंग और बॉलिंग दोनों जबरदस्त करता है। नंबर चार पर आता है इकबाल सिंह, जो विकेट कीपिंग सेक्शन में देखने को मिलेगा आपको। पहले मैच में 40 रन की अच्छी पारी खेली, अच्छी स्ट्राइक रेट से रन बनाए, इस वजह से इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि आपको विकेट कीपिंग के पॉइंट भी दे रहा है। और नंबर चार पर बैटिंग कर रहा है। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो 11 मैच में 148 रन है, 21 की एवरेज से, ठीक है, बिल्कुल पिक करना है। इसके बाद है खनागा हमदर्द, जिसने पहले मैच में नंबर पाँच पर बैटिंग करी, साथ ही ग्यारह रन बनाए और दो ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट लिया। मिडल ओवर्स में आपको गेंदबाजी भी दी, ठीक है, इसलिए इंपॉर्टेंट है और बढ़िया प्लेयर है वाइस कैप्टनसी का, ठीक है। अगर बॉलिंग फर्स्ट होती है तो आप इसको वाइस कैप्टनसी दे सकते हो। ओवरऑल रिकॉर्ड तेईस मैच में इकसठ रन है, बाईस ओवर की गेंदबाजी, आठ विकेट। इसके बाद है अली रहीमी, जिसने पहले मैच में बैटिंग बॉलिंग नहीं करी। अगर आपको इसको ट्राई करना है तो फर्स्ट बैटिंग में आप ट्राई कर सकते हो, क्योंकि ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो उनचालीस मैच में उन्नीस के एवरेज से दो सौ अट्ठारह रन है। बॉलिंग के चांस कम है, लेकिन आपको बैटिंग थोड़ी बहुत दे सकता है। इसके बाद है साई समा, जिसने पहले मैच में एक ही ओवर की गेंदबाजी कराई मिडल ओवर्स में, ठीक है। दूसरा ओवर नहीं मिला क्योंकि पहले ओवर में इसको 16 रन पड़ गए थे, लेकिन क्या पता इस मैच में दो ओवर डाल जावे, इसलिए ग्रैंड लीग में कुछ टीम में आप इसको ट्राई कर सकते हो। ओवरऑल रिकॉर्ड पांच मैच में एक ओवर जीरो विकेट है। इसके बाद है आमिर जावेद, जिसने भी एक ओवर की गेंदबाजी कराई, वो भी दसवां ओवर डालना आया था, ट्राई कर सकते हो इसको भी, ठीक है, क्योंकि एक ओवर डाल के इसने एक विकेट लिया पहले मैच में। और ओवरऑल रिकॉर्ड देखे तो सात मैच में सात ओवर दो विकेट है। उसके बाद है जुनैद सैयद, जिसने पहले मैच में स्टार्टिंग ओवर्स में दो ओवर की गेंदबाजी कराई और दो विकेट लिए, ठीक है, इस वजह से यह प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ओवरऑल रिकॉर्ड 20 मैच में 9 रन 29 ओवर की गेंदबाजी 10 विकेट, अच्छी गेंदबाजी करवाई पहले मैच में, इसलिए इंपॉर्टेंट होगा। इसके बाद है मुनीब अंसारी, इसने पहले मैच में बैटिंग बॉलिंग नहीं करी, ओवरऑल रिकॉर्ड 14 मैच में 29 रन 6 ओवर की गेंदबाजी 2 विकेट। इसके बाद है प्रेमाजीत सिंह, जिसने पहले मैच में बैटिंग बॉलिंग नहीं करी, तो इनको ट्राई नहीं करना है। जो यहाँ से इंपॉर्टेंट है वो है जुनैद सैयद, आमिर जावेद और साई समा में से किसी एक प्लेयर को लेना। इसके अलावा आप ट्राई कर सकते हो कंग खानागा हमदर्द को। इसके अलावा इकबाल सिंह कंपलसरी है, अब्दुल्ला एकरबजन, मार्क सिम्पसन पार्कर और खैतिब ओमारी, ठीक है, ये आपके लिए कंपलसरी प्लेयर है इस टीम में से। बात करते हैं बेंच की, तो बेंच पर से कोई सा भी प्लेयर खेलता है तो उसके स्टेट्स आप वीडियो को पोस्ट करके देख सकते हो, सभी के स्टेट्स हमारे पास अवेलेबल है, ठीक है। और जिनके नहीं है उनके अभी भी ढूंढ रहे हैं, क्योंकि एक वेबसाइट है जहाँ पे इनके डोमेस्टिक रिकॉर्ड मिलता है, वो वो अभी चल रही नहीं है, इस वजह से इनके डोमेस्टिक रिकॉर्ड अभी तक मिल नहीं पा रहे हैं, ठीक है। बात करते हैं दूसरी टीम सनासी की, जिसका एक मैच अभी ढाई बजे स्टार्ट हो चुका है, तो उससे अपने को बैटिंग ऑर्डर परफॉर्मेंस का तो पता पड़ ही जाएगा, लेकिन मैं फिलहाल आपको सभी प्लेयरों के स्टेट्स बता देता हूँ। तो पहला प्लेयर है लकमल कस्तूरी, जिसने 27 टी टेन के मैच में 248 रन बनाए 13 की एवरेज से, 38 ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए 21 विकेट लिए, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट हो सकता है क्योंकि बैटिंग के साथ साथ आपको दो ओवर की गेंदबाजी देगा और ओपनिंग करता है तो आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टनसी का चॉइस है। इसके बाद है शिवम सुभाष, जिसने पाँच टी टेन के मैच में सैंतीस रन बनाए, दो ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट लिया है। इसके बाद है जनन गलजाई, जिसने टोटल चौदह टी टेन के मैच खेले, 136 रन बनाए, तीन ओवर की गेंदबाजी के दौरान चार विकेट लिए। बॉलिंग के चांस कम है लेकिन बैटिंग थोड़ी बहुत कर सकता है, तो ट्राई कर सकते हो। इसके बाद है फरहान महउद्दीन, जिसने चौदह टी टेन के मैच में उनसत्तर रन बनाए, सात ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए छः विकेट लिए। उसके बाद है जामिल ब्रह्मखील, जिसने टी टेन के उन्नीस मैच में एक सौ छियालीस रन बनाए, चौदह की एवरेज से चार ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए दो विकेट लिए। उसके बाद है नवीन विजय सेकरा, जिसने बत्तीस टी टेन के मैच में दो सौ तिरानवे रन बनाए, इकतीस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए चौदह विकेट लिए, खेलता है तो ट्राई कर सकते हो। इसके बाद है सत्यम सुभाष, जिसने टी टेन के दस मैच में सैंतीस रन बनाए, पंद्रह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए आठ विकेट लिए। उसके बाद सुमेर शेरगिल, जिसने चौंतीस टी टेन के मैच में पैंतालीस रन बनाए, अट्ठारह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए आठ विकेट लिए। इसके बाद है साकिब साइद, जिसने सात टी टेन के मैच में जीरो रन बनाए, तीन ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट लिया है। उसके बाद है अली हसन, जिसने तीन टी टेन के मैच में सत्रह रन बनाए। इसके बाद है रेहान अहमद, जिसने छः मैच खेले टी टेन के मात्र सात रन बनाए। इसके बाद है बासित इकबाल, जिसने पंद्रह टी टेन के मैच में सत्रह रन बनाए, सात ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट लिया है। उसके बाद है रोनित चावला, जिसने तीन टी टेन के मैच में छः रन बनाए, दो ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट लिया है। उसके बाद है दिवित विजय शेखरा, जिसने बारह टी टेन के मैच में बीस रन बनाए, सोलह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए छः विकेट लिए, ठीक है। तो जिन जिन के स्टेट्स है सबके बता दिए, और इनमें से कोई सा भी बाकी के जिनके स्टेट नहीं है, जो भी बाकी के प्लेयर है, तो इनके स्टेट में अभी भी ढूंढ रहा हूँ, मिलते हैं तो मैं आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। और इनमें से जो जो इंपॉर्टेंट प्लेयर होंगे उनका सिलेक्शन पहले मैच के बाद होगा, क्योंकि इनका एक मैच ढाई बजे स्टार्ट हो चुका है, तो उसके हिसाब से ही अपन बैटिंग ऑर्डर, प्लेइंग इलेवन के हिसाब से, परफॉर्मेंस के हिसाब से इन इनों में से प्लेयर लेंगे, ठीक है। फिलहाल बात करते हैं दोनों टीमों के जो स्टेट्स और एक टीम का मैच हो चुका है, तो उसके हिसाब से मैंने एक डेमो टीम बना रखी है। और पहले मैच की परफॉर्मेंस को देखते हुए जो एक, एक मैच कंप्लीट हो गया इस टूर्नामेंट में, उसके हिसाब से जो पहली टीम है वियाना सीसी, वो बहुत मजबूत दिख रही है, ठीक है, इस मैच में। इसीलिए टीम आपको वियाना सीसी के फेवर में बनानी है। और फिलहाल मैंने एक डेमो टीम बना रखी है, तो उसी की बात करते हैं अपन, जो ये है ये, ठीक है। बात करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से मार्क सिम्पसन पार्कर को लिया है और आई सिंह को लिया है, जे ब्रह्मखिल को लिया है विकेट कीपिंग सेक्शन से एक प्लेयर। इसके अलावा तीन बैटिंग सेक्शन से लिए जे गलजाई, कासिफ कस्तूरी और के उमारी, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन से डी विजय शेखरा को लिया है। बॉलिंग सेक्शन से अब्दुल्ला एकरबजन, एस सुभाष, के हमदर्द और जे सैयद, ठीक है। कैप्टन मैंने फिलहाल अब्दुल्ला एकरबजन को बनाया, वाइस कैप्टन के उमारी को बनाया, क्योंकि दोनों ही टॉप थ्री में बैटिंग कर रहा है, साथ ही आपको दो दो ओवरों की गेंदबाजी दे रहे हैं। एक प्लेयर स्टार्टिंग में डाल रहा है, एक प्लेयर डेथ में डाल रहा है, इस वजह से आपके लिए दोनों ही कैप्टन वाइस कैप्टनसी के चॉइस है। और अगर बॉलिंग होती है तो आप इन दोनों को कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दे सकते हो। और अगर बैटिंग होती है वियाना सीसी की, तो मार्क सिम्पसन पार्कर को कैप्टन रख सकते हो या वाइस कैप्टन, और अब्दुल्ला एकरबजन तो कैप्टनसी का चॉइस है। तो फिलहाल के लिए डेमो टीम आप सेव कर लो, डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ताकि आपको इस टूर्नामेंट से रिलेटेड सारे वीडियो मिल जाएंगे। दिन के पांच मैच होते हैं तो हम पांचों के वीडियो बनाते हैं, ताकि किसी भी मैच में आपको टीम बनाने में दिक्कत ना आए। और इस मैच से रिलेटेड सारी जानकारी टेलीग्राम पर मिल जाएगी, जैसे batting order, playing eleven, toss update और जो हमारी फाइनल टीम होती है वो। धन्यवाद।